तो भाई मीडियाटिक की तरफ से मीडियाटिक हीलियो G25 और G35 के ओफिशियल स्पैसिफिकेशन्स रिविल कर दिये गए हैं दोनों प्रोसेसर जो है वो बजट सेग्मेंट के प्रोसेसर है यानि जो एंट्री लेवल के फोन होने वाले हैं 5-6-7-7-7 वाले उनके अंदर देखने को मिलेंगे यहसा मीडियाटिक की तरफ से बोला जारा है भाई की गेमिंग पे थोड़ा ज़्यादा दिया गया है और फोन्स वगिरा की बात करें तो भाई G25 जो प्रोसेसर है वो Redmi 9A के अंदर हमको देखने को मिलेगा और बात करें यहाँ पर G35 की तो हमको Realme C11 और Redmi 9C के अंदर हमको देखने को मिलेगा दोनों processor decent processor है इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले इनी दोनों processor के सारे specifications के बारे में तो फटावट से वीडियो को start कर लेते हैं लेकिन वीडियो को start करने के पहले light target set कर लेते हैं और light target रखते हैं अपन 170 likes का I hope आप complete कर दोगे फटावट से वीडियो को start करते हैं मेरा नाम है यश और pro tech village channel में आपका स्वागत है start करें भाई दोनों processor की fabrication process से तो यहाँ पर दोनों processor मिलते हैं आपको 12 nanometer की fabrication process पर बने हुए और भाई ये चीज थोड़ी सी में को disappointing लगती है media tech की तरफ से कि जब diamond city series में आपको इतनी अच्छी fabrication process देखने को मिलती है तो P series और G series में क्यों उससे compromise किया जाता है क्यों हमको 12 nanometer की fabrication process देखने को मिलती है कम से कम इसको 10 nanometer कर देते 8 nanometer जैसा exynos 850 ने किया है वैसे यहाँ पर अगर fabrication process अच्छी देखने को मिलती तो यह अच्छी बात रहती लेकिन यहाँ पर आपको 12 nanometer की fabrication process ही मिलती है यानि कि यहाँ पर आपको battery consumption थोड़ा से ज़्यादा मिलेगा comparatively और थोड़ा वोथ heating का issue भी यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा बात करेंगे CPU की तो यहाँ पर आपको by single architecture मिलता है और बाई big little approach भी यहाँ पर आपको नहीं मिलती है दोनों processor के अंदर 8 core मिलते हैं आपको arm cortex A53 वाले अब बाई expectation तो यहाँ तक चली गई थी कि G35 में आपको A76 वाले course देखने को मिलेंगे लेकिन बाई A76 तो छोड़ो A55 भी छोड़ दो यहाँ पर पुराने cluster मिलते हैं A53 वाले जो कि भाई performance आपको ठीक ठाक दे देंगे यही चीज आपको P22, P35 में भी देखने को मिलती है और वो ही चीज यहाँ पर आपको दोनों processor में देखने को मिलती है दोनों में 8.4 A53 वाले दिये गए है clock speed की बात करेंगे तो clock speed में हलका फुल का difference है G35 में आपको autocore मिलते है 2.3 Gigahertz पे G25 में मिलते है 2.0 Gigahertz पे तो CPU के मामले में आपको यह difference देखने को मिलता है GPU की बात करेंगे तो GPU में भी यहाँ पर आपको IMG PowerVR 8320 GPU देखने को मिलता है जो की again हमको P22, P35 में देखने को मिला है वो ही GPU यहाँ पर दिया गया है clock speed की बात करेंगे तो 680 MHz पर clock किया गया है G35 में और 650 MHz पर clock किया गया है G25 में तो यहाँ पर gaming के performance भी आपको ठीक मिलेगी कोई ऐसी बहुत खास gaming की performance आपको नहीं मिलने वाली है तो GPU के मामले में भी ठीक था काम यहाँ पर आपको देखने को मिलता है इसके आगे बात करें अगर हम तो यहाँ पर आपको 6GB की LPDDR4X RAM देखने के लिए मिल सकती है 1600 MHz पर दोनों processor के साथ में अगर यहाँ पर LPDDR3 RAM यूज किया जाता है तो 4GB तक की आपको RAM मिलेगी और 933 MHz की आपको RAM frequency मिलेगी तो RAM के मामले में भी decent है LPDDR4X RAM का support तो आपको मिलता है लेकिन जो RAM frequency वो 1600 MHz की मिलती है जो कि ठीक ठाक है कुछ जादा खास नहीं है लेकिन ठीक है बात करेंगे यहाँ पर storage support की तो again यहाँ पर केवल EMMC 5.1 वाली storage का support मिलता है दोनों processor के अंदर UFS 2.1 का support दोनों के अंदर आपको नहीं मिलता है यानि read-write की जो speed होने वाली आपकी वो आपको average देखने को मिलेगी उसी के साथ बात करें जो difference आपको दोनों processor में देखने को मिलता है वो display support के मामले में देखने को मिलता है यहाँ पर full HD plus display का support मिलता है आपको G35 के अंदर G25 के अंदर आपको HD plus display का support मिलता है और यह difference आपको P22 और P35 में भी देखने को मिलता है कि P22 HD display को support करता है P35 full HD display को support करता है तो यहाँ पर भी कुछ वैसा ही किया गया है वीडियो capture की बात करेंगे तो दोनों processor के साथ में full HD plus video आप record कर सकते है 30 fps पर तो यहाँ भी आपको decent performance मिल जाएगी उसी के अलब आप बात कर लें यहाँ पर तो camera support की बात करें तो dual camera तो दोनों के अंदर आपको 13 plus 8 megapixel का मिलेगा लेकिन single camera में आपको हलका से difference देखने को मिलता है G35 के साथ में आपको 25 megapixel का camera मिलेगा और G25 के साथ में आपको maximum 21 megapixel का camera देखने को मिल सकता है तो camera के मामले में भी यहाँ पर आपको ठीक ठाक सी performance मिलेगी साथ ही में बात करें तो दोनों प्रोसेसर के साथ में जो media tech का hyper boost gaming engine है उसका support देखने के लिए मिल जाएगा यानि थोड़ी सी performance better हो जाएगी जो P22 है, P35 है उन से थोड़ी सी better performance देखने को मिलेगी लेकिन बहुत जादा expect आपको नहीं करना चाहिए यह दी सारी specifications इन दोनों प्रोसेसर के बारे में अब भाई मैं मेरा opinion अगर बताऊं दोनों प्रोसेसर को लेकर तो भाई यह बात वो ही हो गई है कि रात की सबजी जो ती उसको सुबह गरम करके हलका सा मसाला डाल करके वापस से आपको परोस दिया गया है वो ही चीज यहां पर करी गई है जो P22 और P35 है सारी चीजे आलमोस्ट सारी चीजे आपको वैसी देखनी को मिलती है लेकिन थोड़ा सा hyper boost का मसाला छिड़क दिया है वैसे यहां पर आपको हलका सा बैटर स्वाद मिल जाएगा दोनों प्रोसेसर से लेकिन बहुत ज़्यादा expectations आपको नहीं रखनी चीजए ये थी भाई मेरी opinion दोनों प्रोसेसर के बारे में आप में को comment करके बताना भाई कि specifications के हिसाब से आपको दोनों प्रोसेसर कैसे लगते हैं comment करके मैं को जरूर से बता देना वीडियो को अच्छा लगा तो वीडियो को like करना अपने दोस्तों के साथ share करना चैनल को subscribe नहीं किया तो चैनल को subscribe कर लेना bell icon दबा देना और वाल option से लड़ करना है तकि मेरे वीडियो को notifications पहुंच जाए आपको तुरंसे मैं मिलूँगा आप से अगले वीडियो में तब तक के लिए bye bye